हेलो एवरीवन, नमस्कार। इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं कुछ इंपॉर्टेंट Word मीनिंग्स के बारे में, जिनसे आप अच्छे से अंग्रेजी पढ़ना, लिखना, बोलना सीख सकते हैं। इससे पिछली वीडियो में भी हमने आपको कुछ Word मीनिंग्स के बारे में बताया था, उससे आगे के Word मीनिंग्स के बारे में हम इस वीडियो में पढ़ेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले हमारा हुम। हुम को हम हिंदी में क्या कहते हैं? जिसको, यानी जिसको को हम इंग्लिश में क्या कहते हैं? हुम। नेक्स्ट है हाउ एवर। हाउ एवर को हम हिंदी में क्या कहते हैं? हालांकि फिर भी। हालांकि फिर भी। तो हालांकि फिर भी को हम इंग्लिश में क्या कहते हैं? हाउ एवर। हाउ एवर का मीन्स क्या होता है? हालांकि फिर भी। नेक्स्ट है विच एवर। विच एवर को हम हिंदी में क्या कहते हैं? जो भी, यानी जो भी को हम इंग्लिश में क्या पढ़ेंगे? Which ever. Which ever means जो भी। नेक्स्ट है in this way. In this way को हम हिंदी में क्या कहेंगे? इस प्रकार। इस प्रकार को हम इंग्लिश में क्या पढ़ेंगे? In this way. In this way means इस प्रकार। नेक्स्ट है सिंस। सिंस को हम हिंदी में क्या कहते हैं? तब से या उस समय से। तब से या उस समय से को, को हम इंग्लिश में क्या कहते हैं? सिंस। सिंस मीन्स तब से या उस समय से। नेक्स्ट है व्हेन एवर। व्हेन एवर को हम हिंदी में क्या कहेंगे? जब कभी। जब कभी को हम इंग्लिश में क्या पढ़ेंगे? व्हेन एवर। व्हेन एवर मीन्स होता है जब कभी। नेक्स्ट है इन विच। इन विच को हम हिंदी में क्या पढ़ेंगे? जिसमें। जिसमें को हम इंग्लिश में क्या पढ़ेंगे? In which. In which means जिसमें। नेक्स्ट है इन सच। इन सच को हम हिंदी में क्या पढ़ेंगे? ऐसे में। ऐसे में को हम इंग्लिश में क्या पढ़ेंगे? In such. In such means ऐसे में। यहाँ पर आपने कुछ इंपॉर्टेंट Word मीनिंग्स के बारे में पढ़ा, जिससे आप अच्छे से अंग्रेजी पढ़ना, लिखना, बोलना सीख सकते हैं। और अगर आप ऐसे ही और Word मीनिंग्स के बारे में पढ़ना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक एंड शेयर करें। Thanks for watching. Vande Mataram.